तो आजके इस वीडियो में हम discuss करने वाले NBHM के questions को discuss करेंगे ज़ो कि जून 18 को हुआ था तो आजके इस lecture में जो हम NBHM के questions को discuss कर रहे हैं वो ग्रूप theory का question है क्योंकि NBHM में जितने भी group theory के question आया थे वो काफी simple आया थे यानि कि अगर आपको कुछ formula भी पता है तो उनके health से आप उन questions को deal कर सकते थे ठीक है तो basically आज के इस वीडियो में हम लोग group theory की questions को discuss करेंगे जो कि NBHA में पूछा गया था ठीक है तो start करते हैं पहले question क्या था उसके बारे में हम लोग discuss करते हैं बाकि आपका net का notification आ चुका है application form भी start हो गया है तो वो आप लोग fill कर दिया होंगे ठीक है जिसका paper कभी भी September में हो सकता है date अभी fix नहीं हुआ है इसके लागए date का भी application form आपका September में आएगा जिसका paper fav में होगा उसका भी date आ चुका है MS set के बारे में अभी तक कोई notification नहीं है तो start करते हैं हम लोग question को discuss करना अब ये group 3 का एक question था बहुत ही simple question है कि A एक abalian group define किया है कि Z by 7 Z direct sum या इसको आप direct product बोल सकते हो Z by 49 Z जहाँ पे इसने Z by N Z के बारे में भी define कर दिया है कि ये एक cyclic group है integers modulo N का और सिधे सिधे question पूछ रहा है कि इस A के पास 7 order के कितने subgroup होंगे तो बहुत ही simple question है कुछ नहीं इसमें ऐसा कि बहुत ही कुछ extra पूछा है simple question है just आपको result पता होना चाहिए simple formula अगर आपको पता है तो आप इस question को deal कर सकते हो ऐसे question आपको chances है कि आपको net में भी देखने को मिल सकते है या फिर आप कोई भी exam देख रहे हो चाहिए IT jam हो net हो, gate या set में आने के chances है क्योंकि इतना difficult question नहीं है ठीक है अब हमें given है कि यह एक roof define किया है z by 7z direct product z by 49z अब ठीक है अब यह abelian group इसके लिए दिया है क्योंकि यह एक cyclic group नहीं ठीक है क्योंकि जैसे मालो पहली बात है यह पहले हम यह समझते है कि z by 7z और z by 49z क्या है अब z by 7z यह हमारे पास एक quotient group है जो की isomorphic होता है जैसे कि अगर मैं z by nz ले लो तो यह isomorphic होता है जेडन के और जेडन के है हमारे पास यह एक cyclic group है अगर कोई भी group cyclic group हो तो उसके बारे में सब कुछ हमें पता होता है जैसे कि उसके पास कितने number of subgroup होंगे किस order के कितने number of subgroup होंगे किस order के कितने number of element होंगे यह सारी चीज़े हमें cyclic group के अंदर पता होती है ठीक है तो यह हमारे पास एक cyclic group हो गया order n का और जितने भी cyclic group होते है order n के वो आपस में isomorphic होते हैं यह भी एक result है अब क्योंकि इसने अल्रेडी कह दिया है कि z by 7 z एक cyclic group है तो यह isomorphic हो जाएगा z7 के और ऐसे यह isomorphic हो जाएगा z49 के अब next question यह आता है कि क्या यह cyclic group है और यह cyclic group है तो क्या यह cyclic group होगा तो answer n q क्योंकि यह cyclic group तब होगा जब 7 और 49 का gcd बन होता but 749 का gcd क्या रहा है मारे पास simple 7 आ रहा है तो यानि कि यह आपस में co prime या relatively prime नहीं है तो therefore यह simple abelian group कह सकते हैं क्योंकि यह abelian group है यह abelian group है तो इनका जो direct product है या direct sum वो क्या हो जाएगा abelian group होगा ठीक है तो यहां तक clear होगा तो कहने का मतलब यह हमारे पास सिर्फ abelian group है अब हमें calculate करना है कि इसके पास 7 order के कितने number of subgroup होंगे हमारे पास एक result होता है कि number of cyclic subgroup of order d where d divides n मालो इस group का order n है तो यहां पर अगर में group के order की बात करूं तो यह आजाएगा 7 into 14 है अब कोई d अगर इससे divide कर रहा है जैसे कि 7 अगर इसको divide कर रहा है तो उस order के कितने number of cyclic subgroup होंगे तो देखो तो अगर number of cyclic subgroup of order d where d divides n is equal to पहले तो आप यह निकाल लो कि कितने number of elements होंगे of order d in g तो d order के कितने number of elements होंगे इस group के अंदर और उसके बाद 5 of d से divide कर तो 5 of d से मतलब d के कितने number of relatively prime होंगे वो हमारे पास 5 of d होता है ठीक है अब बात यह आती है कि यह कह रहा है इसने तो यह तो नहीं कहा है कि सिर्फ cyclic group इसने कहा है कि इसके पास 7 order के कितने number of subgroup होंगे अब एक बात बताओ 7 क्या है एक prime number है तो 7 order के जितने भी subgroup होंगे वो क्या होंगे सारे cyclic होंगे तो कहने का मतलब इसके पास 7 order के जितने भी subgroup है वो सारे cyclic है तो cyclic subgroup निकालना है तो formula क्या है हमारे पास उस order के कितने number of elements होंगे divided by 5 of D तो 5 of D के बात करूँ तो यह आजएगा 5 of 7 हमारा टास्क है कि कितने number of elements होंगे order 7 in A तो अगर हमें यह calculate करना है कि कितने number of cyclic subgroup यह number of subgroup of order 7 क्या निकालना है हमको कि कितने number of subgroup of order 7 in A A के पास कितने number of subgroup होंगे order 7 के इसके ले हमारा टास्क है सिर्फ कि A के पास कितने number of elements होंगे order 7 के मुह निकाल दूँगा उसको divide करना है 5 of 7 से और 5 of 7 एक prime number is 7 तो 5 of 7 के आजएगा P minus 1 that is 6 तो हमारा जो answer आने वाला है वो सिर्फ हमें calculate करना है कि A के पास कितने elements होंगे जिनका order 7 है अब ध्यानतो अब इसके लिए हम लोग क्या करते है कि इस Z7 के पास possible order क्या होंगे इसके element के अब Z7 एक cyclic group है तो इसके जो possible order होंगे इनके elements के वो वही होंगे जो 7 को divide करते है that is 1 and 7 ऐसे मैं बात करूँ Z49 की तो इसके जो possible order होंगे इसके elements के एक तो 1 होगा एक तो 7 होगा एक तो 49 होगा अब हमें क्या करना है कि Z7, Z49 के अंदर 7 order के elements थुणने है तो यहां से वो pair धुणने होंगे जिनका LCM 7 आएगा ठीक है एक आजाएगा 1 का 7 के साथ एक आजाएगा 7 के 1 के साथ और एक आजाएगा 7 का 7 के साथ simple सी बात है तो यह वो possible pairs है जिनके LCM 7 होंगे ठीक है तो यानि कि यह वो elements है जिनका order क्या होगा 7 होगा ठीक है हमें calculate क्या करना है कि कितने elements होंगे order 7 के तो यह अब हमें यह calculate करना है कितने number of elements होंगे तो आपको क्या करना होता है हर एक का 5 फंक्शन हिका यानि कि 5 of 1 into 5 of 7 plus 5 of 7 into 5 of 1 plus 5 of 7 into 5 of 7 यह simple formula है हमारे पास तो 5 of 1 की value 1 आ जाएगी 5 of 7 की value 6 5 of 7 is equal to 6 5 of 1 is equal to 1 और यह 6 into 6 यानि कि जब इसको आप calculate करोगे तो यह total 8 into 6 यानि कि 48 आ जाएगा अब यह value को उठाके यहाँ put कर दो आप इसको divide करोगे तो total 8 number of subgroups है तो हलाकि यह simple सा calculation है formula यूज करके आप calculate कर सकते हैं अब इसमें important point क्या था यह देखो अब यह question तो इतना difficult नहीं था इस question को कोई भी एक average student भी deal कर सकता है बट problem यह है कि अगर जब इस question को आप interview के ले जाते हो क्यूंकि अगर आप NBHM clear कर ले हो तो जाहिर सी बात है आपका सारे SS में आपके shortlist हो जाओगे इसके अलावा scholarship के लिए आपको NBHM के PhD में जाना होगा तो उसके लिए अगर मालूई इस question को आपने किया है तो इससे related चूंदे है तो आपने तो नम्यादे है